पीपल एंड हिस्ट्री के लेटेस बाइग्रफी अलर्ट के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें ये दास्ता है एक बहुत ही जबर्दस अभिनेता की जिने हम सप्रू के नाम से जानते हैं इनका जन्म हुआ जम्मू में तारीख 16 मार्च सन 1916 इनका परिवार एक बहुत बड़ा परिवार था जिसमें चार भाई और दो बहने थी सप्रू साब अपने माबाप की चौती संतान थी इनका पूरा नाम रहा दया किशिन सप्रू लेकिन सप्रू के नाम से ही ये मशूर हुए इनके वालिद डोगरा राज्ये के खजानची हुआ करते थे और इनके राजा थे उस वक्त महराजा हरी सिंग इस वज़े से इनके परिवार में दो घर थे एक जमू में और दूसरा लाहौर में सप्रू साब की पढ़ाई लिखाई उर्दू और हिंदी माध्यम में हुई अंग्रेजी ज़रा कम पढ़ाई जाती थी और इनकी इच्छा थी कि ये भी आगे जाकर अंग्रेजी पढ़ सकें और इस तरह से इन्होंने खुद ही अंग्रेजी भाशा का अध्यान किया और उसकी पढ़ाई लिखाई की सप्रू सहाब को बच्बन सही संगीत का भी शौक था जब लाहोर शेहर में ये बड़े हुए तब इन्होंने बतौर कॉंट्रेक्टर एक नौकरी पकड़ ली फिर ये जरंदर कैंट में तकरीबन दो से तीन बरस रहे सप्रू सहाब की कौलिज की मित्रों ने कहा कि तुम निहाएदी खुबसूरत हो दंदार आवाज है क्यों नहीं तुम फिल्मों का हिस्सा बन जाते हो और इसी खयाल के साथ सप्रू सहाब पूरे चले गए इन्होंने अपने वालत को बताया नहीं था कि ये फिल्मों का हिस्सा बनने वाले हैं पूरे पहुंचकर इनकी मुलाकात हुई वीशांताराम, शेख फतेलाल और बाबुराव साहब से ये लोग उस वक्त प्रभाद स्टूडियो के मालिक हुआ करते थे इन्हें प्रभाद स्टूडियो के फिल्म में पेश्वा का करदार निभाने के लिए मिला सभी ने कहा कि ये नौजवान तो नहाईदी खुबसूरत है और बहुत हुनर मंद है कुछ वक्त के बाद ये बतौर हीरो भी फिल्मों में नजर आए फिल्म का नाम रहा लाखारानी जिसमें इनके अभिनेतरी थी मौनिका देसाई उस जमाने में इनके पगार तकरीबन धाई से तीन हजार रुपे महिना रही ये वो वक्त भी था जो सप्रू साहब की दोस्ती हुई देवनन साहब से गुरुदत साहब से और रह्मान साहब से ये बात भी गौर करने लायक है कि देवनन साहब ने सप्रू साहब की बीवी के साथ बतौर हीरो काम किया था फिल्म का नाम रहा मोहन ये वो वक्त भी था जब उस जमाने में एक बड़े मशूर अभिनेता हुआ करते थे जिनका नाम था चंदर मोहन चंदर मोहन सहाब की अकस्मात मृत्य हो गई और उसके बाद ये बाद सामने आई कि सपरू सहाब में वो तवाम खूबियां हैं जो चंदर मोहन सहाब में रही दोनों ही कश्मीरी पंडित थे ये बात भी हैरान करती है कि के असिफ सहाब उस वक्त फिल्म मुगले आजम का निर्मान कर रहे थे जिसके लिए वो एक अभिनेता ढूंड रहे थे जो शेहजाद सलीम का करदार निभा सकें ये वो वक्त भी था जब नर्गिस जी को चुना गया था अनार कली के करदार के लिए लेकिन ये फिल्म मुकमल ना हो सकी क्योंकि उस फिल्म में पैसा लगाने वाले व्यक्ति की मृत्यों हो गई चंद्रमोन सहाब अकबर का करदार निभाते सपरू सहाब शेहजाद सलीम का और बहुत बरसों के बाद के असिव सहाब ने फिल्म मनाई मुगले आजम जिसमें प्रित्विराज कपूर मुगले आजम बने दिलिप कुमार शेहजाद सलीम और मधुबाला कनीज अनार कली धीरे धीरे फिल्मों में सपरू सहाब का इतना नाम हो गया कि इन्होंने अपना घर मुंबई शेहर में ही बसा लिया उस जमाने के मशूर विलन जीवन इनके गहरे दोस्त रहे सपरू सहाब ने धीरे धीरे पैसा फिल्मों के निर्मान में लगा दिया एक फिल्म बनी पति कुछ लोगों ने सप्रू सहाब को ये हिदायत दी कि क्यों नहीं तुम अपना बंगला गिर्वी रख देते हो ताकि तुम फिल्मों में वो पैसा लगा सको और ये फैसला गलत सापित हुआ सप्रू सहाब ने तक्रीबन साड़े तीन सो फिल्मों में काम किया बतौर हीरो भी बतौर प्रोड्यूसर भी और उसके बाद ये एक चदित अभीनेता की तरहां फिल्मों में नज़र आने लगे कभी विल्म का किरदार निभाते तो कभी बहुत ही साखायरात्मा किरदार सप्रू सहाब ने कई माइथलोजिकल फिल्मों में भी काम किया सप्रू सहाब नहायती खुबशूरत थे बहुत से रिष्टे इनके लिए आ रहे थे लेकिन सन 1948 में इन्होंने हिम वतीजी से शादी कर ली जो खुद एक बड़ी जबर्दस अभी नेतरी रही गुरुदत सहाब की फिल्म साहिब बीवियो गुलाम में सप्रू सहाब ने विलेन का करदार निभाया और इनकी डालोग डिलिवरी देखते ही बनती थी फिल्म पाकिजा में अशोक कुमार साहब ने जो करदार निभाया दरसल वो सप्रू साब निभाने वाले थे लेकिन बात कुछ इस तरह से बनी कि इन्होंने फिल्म पाकिजा में भी विलेन का ही करदार निभाया सप्रू साहब अपनी आवास का दमखम बरकरार रखने के लिए अकसर सुभा पांच बजे उड़ जाते और गाने का रियास करके अपनी आवास को मजबूत बनाए रखते ये बात भी बड़ी आश्चरे की है ये आगे जाकर सप्रू साहब एक होमियोपेतिक डॉक्टर बन गए इनके बच्चे भी आगे जाकर बताओर अभिनेता और अभिनेतरी नजर आए प्रिती सप्रू और तेज सप्रू का नाम तो सभी के जुबाँ पर है ये बात सही है कि दिल का दौरा पढ़ने की वज़े से इनका इंतकाल हुआ लेकिन उससे पहले इन्हें कैंसर हो गया था डॉक्टर्स ने कहा था कि कैंसर ठीक हो गया है पर कैंसर की बिमारी का तनाव इनकी जान ले बैठा यकिनन भारतिय सिनमा के इतिहास में सप्रू सहाब ने वो मकाम हसल किया है जिसके लिए बहुत से अभी नेता तरस्ते रह जाते हैं ये केवल घंब है यम अधात नियम महान प्रतिबहों के जीवन के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें People and History